Hello friends, very good morning, welcome to mathematics point. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि जिनकी स्कालरशिप अभी तक नहीं आई है तो वो लोग बिल्कुल भी परेशान ना हो, उनकी स्कालरशिप मार्च तक हर हालत में आ जाएगी। ठीक है, और ये मैं क्यों कह रहा हूँ, ऐसे नहीं कह रहा हूँ, इसका सबूत भी आपको वीडियो में दूंगा। ऑडियो क्लिप है यानी रिकॉर्डिंग है, हमारी फ़ोन रिकॉर्डिंग है। और ये हैं श्री प्रथम अपीली अधिकारी हैं जो श्री राम सुमेर नाम है इनका, और ये उप सचिव हैं शासन स्तर पर। तो इनसे की गई फ़ोन कॉल की रिकॉर्डिंग मैं आपको इस वीडियो में सुनाऊंगा और इनसे क्या क्या बात हुई, काफ़ी बात हुई है, तो आप लोग सुनिएगा। और उससे पहले मित्रों, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए, जिससे हमारी सारी लेटेस्ट वीडियोज़ सबसे पहले आपको प्राप्त हों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने अपनी पिछली सभी वीडियोज़ में भी आपको बताया है कि आप लोग परेशान ना होइए, स्कालरशिप सबकी आएगी। मैं स्कालरशिप की बात कर रहा हूँ, फीस वापसी की बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि फीस वापसी के लिए ओबीसी में क्राइटेरिया निर्धारित किया गया है और इसके लिए 2 से 3 वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी हैं, तो आपने उन्हें देखा होगा तो अच्छे से समझ में आपको आ गया होगा। तो यहाँ मैं बात केवल स्कालरशिप की कर रहा हूँ, वो चाहे जनरल हो, चाहे एससी हो, चाहे एसटी हो, चाहे ओबीसी हो और चाहे माइनॉरिटी हो। अगर जिनका form scholarship district scholarship committee से वेरीफाइड है तो स्कालरशिप सबको मिलेगी। और ये मैं केवल नहीं कह रहा हूँ, ये अधिकारी हैं जो उप सचिव हैं शासन स्तर पर, श्री राम सुमेर सिंह जी, तो उनसे हमारी फ़ोन कॉल पे बात हुई थी, उन्होंने ये बात की है। तो ये रिकॉर्डिंग चलिए मैं आपको आगे सुनाऊंगा। और मैं इसमें काफ़ी सारे कमेंट्स हमारे पास आते हैं कि सर अदर देन यूपी यानी स्टेट से बाहर वालों के लिए बारे में भी बताइए। तो उसमें भी एक बहुत मान लीजिए झटके की खबर है ओबीसी के स्टूडेंट्स के लिए। उसमें भी बहुत बुरी न्यूज़ है कि सरकार कह रही है कि भैया स्टेट के बाहर ओबीसी के छात्रों के लिए स्कालरशिप की कोई व्यवस्था है ही नहीं। मतलब ओबीसी वालों को जो स्टेट के बाहर पढ़ रहे हैं तो ओबीसी वालों को कोई स्कालरशिप नहीं मिलेगी। तो चलिए मैं आपको दोनों चीज़ें दिखाता हूँ। पहले आप रिकॉर्डिंग सुनिए जो हमारी फ़ोन कॉल पे बात हुई थी उप सचिव जी से।
हेलो।
हेलो।
हाँ सर नमस्ते, गुड इवनिंग।
Good evening.
हाँ सर, पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग से बोल रहे हैं आप?
जी।
सर ये पूछना था कि स्कालरशिप सर ओबीसी की काफ़ी बच्चों की आई नहीं है, मतलब बहुत कम बच्चों की आई है।
हाँ, जैसे जैसे फॉर्मेलिटी पूरी हो रही दी जा रही है। अभी तो मार्च है,
अच्छा, मार्च तक आएगी।
मार्च तक जाएगी।
अच्छा सर, एक चीज़ और बताइए, कोई क्राइटेरिया वगैरह इस क्या कह रहे हैं?
2 अक्टूबर से। हाँ, परसेंटेज है।
हाँ सर, क्या परसेंटेज का क्राइटेरिया कैसे है?
अरे नियमावली खोलो, उसमें पता चलेगा, इतना याद थोड़ी है।
किसमें सर?
अरे नियमावली में देखो।
अच्छा, नियमावली में।
हाँ हाँ
अच्छा सर, एक चीज़ और बताइए, जैसे सुनने में आ रहा था कि बजट वगैरह ख़त्म हो गया, ऐसा कुछ है क्या?
हाँ। अब ऐसा कुछ नहीं भी है।
अच्छा, और सर स्टेट के बाहर वालों के जो स्टूडेंट्स हैं
हाँ।
उनके लिए तो scholarship नहीं है?
आप कहाँ से बोल रहे हो?
हम सर यूपी में ही हैं, मतलब यूपी से बाहर पढ़ते हैं हम।
यूपी में कहाँ है?
यूपी से बाहर कुशीनगर से हैं हम सर, कुशीनगर से।
यूपी? हाँ हाँ, तो कुशीनगर जिला पिछड़ा वर्ग समाज कल्याण अधिकारी से, पिछड़ा वर्ग कल्याण अधिकारी से है ना, उसका पूरी डिटेल आपको बताते हैं।
सर लेकिन उसके लिए तो मतलब उनका कांटेक्ट नंबर वगैरह है नहीं, वहाँ मिलते नहीं हैं लोग।
नहीं मिलते हैं तो उसके लिए क्या किया जाए, आपने शासन मिला लिया है,
मतलब टॉप लेवल पे क्या है, मतलब टॉप लेवल पे पहुँच गए।
यहाँ से नहीं कुछ मिलता। हाँ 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 जी जी। हाँ हाँ हाँ।
अच्छा, लेकिन सर ये है ना, बच्चों की आ जाएगी ना scholarship, ये पूछना था।
बाहर से तब तो जाए ही जाएगी जो है, अभी 2-3 तरह से।
हाँ, जिनका वेरीफाई हुआ उनका सबका जाएगा ना?
हाँ हाँ हाँ।
हाँ वही, क्योंकि लड़के सर हम लोग भी परेशान हैं और काफ़ी बच्चे दोस्त वगैरह भी परेशान हैं इस चीज़ को लेके, scholarship नहीं आ रही है, ऐसा कुछ है।
नहीं ऐसी बात।
आएगा सबका।
हाँ।
ओके सर, ओके ओके, धन्यवाद सर।
तो देखिए आपने रिकॉर्डिंग सुनी होगी, सारी बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। उन्होंने कहा कि अभी तो मार्च तक का समय है, scholarship आएगी, ठीक है। और जितने सारे सवाल पूछ सकते थे हम पूछे। और एक बात और मित्रों कि जितनी जानकारियाँ हम जुटाकर आपको यूट्यूब पर दे देंगे, मैं दावा करता हूं कि यूट्यूब के किसी भी चैनल पर आपको इतनी सारी जानकारियाँ जहां जहां से हम निकाल के लेके आते हैं, इतनी जानकारियाँ किसी भी यूट्यूब चैनल पर नहीं मिलेंगी। और यही कारण है कि पिछले 28 दिनों में हमसे लगभग 10,000 लोग जुड़े हैं, ठीक है। तो चलिए मैं अब आपको दिखाता हूं कि अदर देन यूपी यानी जो स्टेट के बाहर पढ़ाई कर रहे हैं ओबीसी के छात्र, तो उनके लिए scholarship की व्यवस्था ये नहीं है, सरकार ने ऐसा जवाब दिया है। तो देखिए मैं वो आपको जवाब भी दिखा देता हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा पूरा। तो देखिए जन सुनवाई का है 1076 सीएम हेल्पलाइन पर शिकायत की गई थी, उसका जो जवाब मिला करता है तो उसी का ये निस्तारण है। तो उसी का मैं आपको देखिए पूरा आपको डिटेल से समझाता हूँ। देखिए ऊपर लिखा है कि समस्या शिकायत के निराकरण का विवरण है, पत्रांक, दिनांक और ये सारी जो पर्सनल डिटेल्स थी हमने उनको हाइड कर दिया है, ठीक है। विभाग आप देखिए यहाँ पर विभाग भी लिखा आपको दिखेगा, पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग कुशीनगर, कुशीनगर से संबंधित है ये जिला, ठीक है। अब आप देखिए शिकायत की क्रम संख्या व दिनांक हमने ब्लर किया है। आवेदक शिकायतकर्ता का नाम एवं मोबाइल नंबर, टेलीफोन नंबर, ये सब हमने उसको छुपा दिया है, हाइड किया है, हम नहीं दिखा सकते, ये हमारा है नहीं, ठीक है, सिक्योरिटी रीजन से। तीसरा देखिए शिकायत सारांश। सारांश क्या था कि अन्य प्रदेश में अध्ययनरत दसमोत्तर छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति के संबंध में, यानी प्रदेश से बाहर अध्ययनरत छात्रों के लिए जो दसमोत्तर छात्रवृत्ति और शुल्क प्रतिपूर्ति है उसके संबंध में है। और जो संबंधित विभाग है वो पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग है, ठीक है, क्योंकि ओबीसी के वो छात्र थे। तो देखिए पांचवें नंबर में जो देखिए दिया है कि कार्यवाही निराकरण का विवरण, तो देखिए इसमें पूरा विवरण दिया गया है कि आपकी किस नहीं आई। एक छात्र की नहीं आई थी तो उन्होंने शिकायत की थी सीएम हेल्पलाइन पर कि हमारी scholarship नहीं आई है। उन्होंने जानना चाहा कि इसका कारण क्या है। तो देखिए अब मैं जूम कर दिया है मैंने, तो उसका कारण जो बताया गया है विभाग की तरफ से, तो देखिए उसमें क्या लिखा है कि उक्त शिकायतकर्ता द्वारा अन्य प्रदेश में अध्ययनरत दसमोत्तर छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति हेतु दिलाए जाने की मांग की गई है, जिसके संदर्भ में अवगत कराना है कि दसमोत्तर छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति योजना अंतर्गत प्रदेश के बाहर अध्ययनरत छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति वर्तमान वित्तीय वर्ष 2017-18 में पिछड़ी जाति के लिए संचालित नहीं है। कृपया शिकायत निक्षेपित करने का कष्ट करें। और ये देखिए जिला पिछड़ा वर्ग कल्याण अधिकारी कुशीनगर की तरफ से ये निस्तारित की गई थी। तो इसमें मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जो ये शिकायत है ये पिछले वर्ष की है, इस वर्ष की नहीं है। पिछले वर्ष जब इन स्टूडेंट्स का नहीं आया था तो उन्होंने शिकायत करके कारण जाना था और काफ़ी जगह कांटेक्ट किया। उसके बाद 1076 पर भी कंप्लेन किया, तो उस कंप्लेन का निराकरण ये हुआ। देखिए क्या मजाक है स्टूडेंट्स के साथ कि मतलब प्रदेश के बाहर ओबीसी के जो छात्र पढ़ रहे हैं उनके लिए भैया दिला scholarship की व्यवस्था ही नहीं है ओबीसी के लिए। मतलब चाहे वो प्रदेश के बाहर हों चाहे प्रदेश के अंदर हों, ओबीसी के साथ ही नाइंसाफ़ी क्यों? हमारा एक ही सवाल है कि ठीक है, अगर आपने क्राइटेरिया लगाया है परसेंटेज का, ठीक है। पहली बात तो scholarship देने में परसेंटेज का क्राइटेरिया कोई मायने ही नहीं रखता, आप किस हिसाब से लगा रहे हैं हमारे समझ में नहीं आता कि अगर विद्यार्थी को एडमिशन मिल गया है वो कोर्स करने का, तो आप scholarship देने में परसेंटेज कैसे लगा सकते हैं, ठीक है। और यदि ठीक है परसेंटेज आप लगा भी रहे हैं, क्राइटेरिया सेट भी कर रहे हैं, तो किसी एक मान लीजिए समुदाय के लिए क्यों, किसी एक वर्ग के लिए क्यों, केवल ओबीसी के लिए क्यों, सभी कैटेगरीज के लिए क्राइटेरिया क्यों नहीं आप सेट करते? ये तो डबल स्टैंडर्ड हो गया ना, दोहरा मापदंड क्यों? सभी छात्रों को एक नज़र से देखा जाए, चाहे वो ओबीसी हो, चाहे जनरल हो, चाहे एससी हो, चाहे एसटी हो और चाहे माइनॉरिटी वाले हों। तो ठीक है दोस्तों, इन दो अपडेट थे बड़े इस वीडियो में, तो वो मैंने आपको इस वीडियो में आपने वो दो बड़े अपडेट देख लिए। फिर मिलता हूँ किसी नए अपडेट के साथ। दोस्तों आप जुड़े रहिए हम लोगों से, बिल्कुल नए नए तो दोस्तों आपसे मेरा वादा है कि आप लोग हम लोगों के साथ जुड़े रहिए हमारे चैनल से, और हम आपको ऐसी अपडेट लेके देंगे जो आपको पूरे यूट्यूब पर नहीं मिलेंगी, और सबसे पहले अपडेट लेकर देंगे आपको, और नई नई अपडेट देंगे। आपकी स्कालरशिप की छोटी से छोटी अपडेट भी आपसे नहीं छूटेगी, ये मैं वादा करता हूँ।
तो मित्रों, यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम ऐसी ही न्यूज़ आपके लिए लेकर आते रहते हैं जिससे कि आपकी कोई न्यूज़ आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।